अगर आपने अभी तक जियो बिन्यूज को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सिजाकर जियो बिन्यूज को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बेल को आउन कर दीजिए कोरोना के कहर के चलते दिल्ली में 30 अपरेल तक नाइट करफ्यू रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक रहेगी पाबंदी जिहां देश में कोरोना महमारी की रफ्तार एक पार फिर बेकाबू हो गई है देश के कई राज्यों में कोरोना का कहर तूट रहा है तो वहीं संक्रमितो की संख्या में बेहिसाब बढ़ोती हो रही है महराष्ट सरकार ने राज्य में कोरोना की बढ़ते हुए रफ्तार पर ब्रेक लगाने के लिए नाइट करफ्यू और कड़ी पाबंदिया लगा दी है जिसके बाद अब राजधानी दिल्ली में भी कोरोना के कहर को देखते ह नाइट करफ्यू का एलान किया गया है दिल्ली की केजरिवाल सरकार ने राजधानी के बढ़ते हुए कोरोना संक्रमन के मामलों के मदरजर 30 अपरेल तक नाइट करफ्यू लगा दिया है आज से इस महीने के आखरे तक रात 10 बजे से सुबा 5 बजे तक रात में कड़ी उसना से पहले राजधानी में किसी भी तरह की पाबंदी नहीं लगाई गई थी लेकिन आज से 30 अपरेल तक दिल्ली सरकार ने रात 10 बजे से सुबा 5 बजे तक नाइट करफ्यू लगा दिया है मतदान से पहले TMC नेता के घर पर EVM मिलने से बंगाल की सियासत में उबाल बीजेपी ने लगाए गंभीर आरूप तो 70 रोड पार्टी ने किया इससे इनकार जिहां पस्रिम बंगाल विधासभा चुनाव के तीसरे चरण के लिए मतदान जारी है मतदान से पहले राजी के हावडा जिले में TMC के एक नेता के घर पर चार इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मसीन यानि EVM और लगभग इतनी ही संख्या में वोटर वेरिफाइड पेपर ओडिट ट्रेल यानि कि वीवी पैट मसीन मिलने से हड़कम मच गया है इस मामले में एक चुनाव अधिकारी को निलंबित भी कर दिया गया है तो उधर इस मामले को लेकर बीजेपी ने TMC पर हमला बोला है केंद्रिय मंत्री प्रकास जावड़ेकर ने कहा कि उलू बेरिया में TMC नेता गोतम घोश के घर से चार इवियम और चार वीवी पैट मसीन जप्त हुए थे ये मसीन इलेक्षन ड्यूटी पर रखे होई कार से आये थे आज वहाँ चुनाव है इसलिए चुनाव अयोग ने तुरंत करवाई कर उस मसीन को उपयोग न करने को कहा है समधित अधिकारी को सस्पेंड भी कर दिया है बीजेपी के वरिष नेता ने आगे कहा कि इसमें जाच होनी की आवशकता है इसलिए हमारी चुनाव अयोग से मांगे कि वो खुद इसकी जाच करे और कड़ी कर रवाई करे क्योंकि ये चुनाव प्रक्रिया के साथ एक तरह से धांदली है अब मुखतार अंसारी का नया ठिकाना बांदा जेल की बैरक नंबर 15 इस बैरक में कैद दूसरे डौन के नाम जानकर काप जाई ये रोह जिहां बसपा विधायक मुखतार अंसारी की पंजाब से यूपी वापसी की तैयारिया पूरी हो चुकी हैं मुखतार का 26 महीने का यूपी वनवास बुधवार को खतम हो गया मुखतार अंसारी की कोरोना टेस्ट रिपोर्ट निगेटिव आई बांदा पुलिस के पंजाब के रूप नगर पुलिस लाइन में अपनी हाजरी दर्ज करवाने के बाद रोपर जेल के से मुखतार अंसारी को बांदा पहुचने के बाद मुखतार अंसारी का नया ठिकाना बांदा जेल की बैरक नंबर 15 होगी बैरक नंबर 15 में यूपी ही नहीं डेश के कई नामचीन कुख्यात और विख्यात रहे अपराधी भी है सुप्रिम कोट ने 26 माज को मुखतार अंसारी को यूपी भेजने का आदिश दिया था दिल्ली में नाइट कर्फ्यू को लेकर कैट का विरोध कहा इसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ेगा ऐसे कोरोना रोकना संभाव नहीं जिहां दिल्ली में रात्री कर्फ्यू लगाने के दिल्ली सरकार के फैसले पर Confederation of All India Traders यानी कैट ने अपन संभावता होगा नहीं इसके सांथी व्यापारियों ने ये भी कहा कि आने वाले दिनों में साधी समरों सुरू होंगे सहालग आ रही है रात में साधी कारेकरम नहीं हो पाएंगे इसका खामियाजा व्यापारियों को उठाना पड़ेगा कैट के नुसार दिल्ली सरकार को दिल्ली के व्यापारिक एवं रेजिडेंट संगठनों के साथ बातचीत करके कोई ऐसी योजना पनानी चाहिए जिससे कि दिल्ली के व्यापारिक गतिविधियों पर कोई असर ना हो और कोविड को तेजी से उसके प्रकुप को रोका भी जा सके।